14 अप्रैल से ही खत्म हो जाएगा खरमास। पाँच राशियों का बनेगा विवाह का योग। जी हाँ मित्रों, बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है। मिठाई बांटने का समय आ चुका है, नाचने कूदने की कीजिए तैयारी। 14 अप्रैल 2024 से पूरे एक महीने बाद खरमास खत्म हो रहे हैं, जिससे इसी साल 2024 में पाँच राशियों की किस्मत बदलने वाली है। पाँच राशियों का भाग्य उदय होने जा रहा है। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं कौन कौन सी है वो सबसे ज़्यादा सौभाग्यशाली राशियाँ जिनके घर में इसी साल सहनाई गूंजने वाली है, शादी का सहरा सजने वाला है। तो एक एक करते हुए सभी राशियों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ऐसे में वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए। और हाँ मित्रों, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिखते हुए वीडियो को अपने मित्रों के साथ फेसबुक पर ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि काम की जानकारी का जो अपडेट है ना वो सभी व्यक्तियों तक पहुँच सके। ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्णा, जय माता दी मित्रों। हिंदू धर्म में किसी भी शुभ या फिर मांगलिक कार्य को करने के लिए शुभ और अशुभ मुहूर्त को ध्यान में रखना बहुत ही अनिवार्य है। और आप सभी को पता ही होगा कि पिछले एक महीने से खरमास लगा हुआ था, जो कि सूर्य देव के महागोचर के साथ ही अब 14 अप्रैल से खत्म हो चुका है। और खरमास खत्म होते ही ग्रहों की युति और महायोग इस तरह से परिणाम दे रहा है, जिससे कई राशियों के जीवन में अच्छे दिन शुरू होने वाले हैं, कई राशियों का भाग्य उदय होने वाला है। जी हाँ मित्रों, आपको बता दें कि खरमास के बाद लग्न के स्वामी भगवान शनिदेव, चंद्र और देवगुरु बृहस्पति की स्थिति उच्च में होने से आप लोगों को विवाह का सुअवसर प्राप्त होगा। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं साल 2024 में सबसे पहली जो विवाह योग की भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है मेष राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर ला, ली, लू, ले, लो, ए, चू, चे और चो से शुरू होता है, उनकी मेष राशि होती है। मित्रों 14 अप्रैल के दिन जैसे ही खरमास समाप्त होंगे उसके तुरंत बाद मेष राशि वाले लोगों के लिए अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है। एक तो नवरात्रि में जो तीन महत्वपूर्ण राजयोग बने थे, बुधादित्य राजयोग, सस योग और भद्र राजयोग, जिनके प्रभाव से भी मेष राशि वाले लोगों पर माता रानी का विशेष रूप से आशीर्वाद मिलने वाला है। अगर आप कुंवारे हैं, सिंगल है, तो आप किसी के भी साथ रिलेशनशिप में आ सकते हैं और ग्रहों का इस तरह का उचित संयोग बन रहा है कि साल 2024 में ही मेष राशि वाले लोगों का विवाह का योग भी बन सकता है। इसी साल आप विवाह के पवित्र बंधन में बन सकते हैं। उसके अलावा आप वाहन और प्रॉपर्टी आदि की भी खरीदारी कर सकते हैं। अगर आप कोई भी नौकरी करते हैं, चाहे प्राइवेट नौकरी करते हो या कहीं पर भी जॉब करते हो, अप्रैल के बाद से ही आपको अपनी नौकरी में प्रमोशन देखने को मिल सकता है। आपकी तनख्वाह बढ़ेगी, आपके जो वरिष्ठ अधिकारी है वो आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और इसी साल आपको अचानक से धन लाभ होने का योग भी बन रहा है। भगवान शनिदेव सातवें घर में है और साथ ही देवगुरु बृहस्पति उच्च स्थिति में रहने के कारण आपका जो भी लंबे समय से रुका हुआ कार्य है वो पूरा होगा और साथ ही कहीं पर भी फंसा हुआ धन जो है ना वो भी वापस से मिलने की उम्मीद है। करियर में आप प्रगति करेंगे। संतान पक्ष की तरफ़ से भी आपको अच्छी या बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। बाकी जो भी कुंवारे हैं ना, उन लोगों के लिए विवाह का योग इसी साल 2024 में रहेगा और आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ मनोरंजन यात्रा पर भी जा सकते हैं, यानी कि हनीमून वगैरह पर आप जा सकते हैं। लव लाइफ में चल रही समस्याएं दूर होगी और साथ ही जो पहले से ही शादीशुदा है, विवाहित है ना, उन लोगों को संतान का सुख मिल सकता है, संतान की तरफ से खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। चलिए जान लेते हैं मई के बाद से ही अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है कन्या राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर टो, पा, पी, पू, श, न, ठ, पे और पो से शुरू होता है, उनकी कन्या राशि होती है। कन्या राशि वाले लोगों के लिए भी खरमास यानी कि 14 अप्रैल के बाद से ही आपको अपने कार्य में जिम्मेदारी के साथ साथ आपके सौभाग्य की प्राप्ति वाला रहेगा। जो भी प्रेमी प्रेमिका है यानी कि लव कपल्स है ना, उन लोगों का प्रेम विवाह होने का योग है। ग्रहों की स्थिति और नक्षत्रों की चाल इस बात की तरफ संकेत दे रही है कि आपकी आर्थिक स्थिति में शुभ परिवर्तन होगा। धन संबंधी अगर कोई भी समस्या चल रही थी तो वो धीरे धीरे दूर होगी और साथ ही अचानक से धन आगमन का भी योग बनता है। शेयर मार्केट, सट्टा, लॉटरी आदि में आपको बड़ी सफलता हाथ लग सकती है। जो भी कुंवारे हैं, सिंगल है, अगर आप लड़के हैं ना, तो कन्या राशि वाले सभी लोगों को इसी साल आपको सुशिक्षित सुदूर कन्या की प्राप्ति होगी और आप विवाह के बंधन में बनते हुए सात जन्मों के पवित्र रिश्ते में नजर आएंगी और इसी साल आप लोगों के जीवन में बहुत ही बड़ी खुशखबरी वाला समय रहेगा। अगर आप कर्ज से परेशान हैं तो धन की देवी माता लक्ष्मी जी और देवगुरु बृहस्पति के आशीर्वाद से कर्ज से भी आपको छुटकारा मिल सकता है और साथ ही कहीं पर भी आपका अटका हुआ कार्य है तो वो पूर्ण होगा। जो भी विद्यार्थी है, सरकारी नौकरी जैसी बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। कुल मिलाकर माता रानी के आशीर्वाद से समय आपके लिए अच्छा और बलवंत बना हुआ है। चलिए जान लेते हैं नवरात्रि यानी खरमास के बाद अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी उसके बारे में। उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो कि बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं, तो वहीं कुछ लोग आपको ऐसे भी मिले होंगे जो बहुत कम मेहनत करने के बावजूद भी बहुत ही आगे तक पहुंच जाते हैं। वहीं आप कुछ ऐसे लोगों से भी मिले होंगे जो पूरी उम्र भर मेहनत करते ही रहते हैं, लेकिन आखिर वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं, यानी कि जीवन उनका गरीबी में ही निकल जाता। मित्रों, ये ग्रहों का खेल नहीं तो और क्या है। और इसी के समाधान के लिए हमारे गुरुजी आप तक लेकर आए हैं आपके अपने जीवन के बारे में व्यक्तिगत यानी कि पर्सनलाइज्ड कुंडली, जिससे आप घर बैठे यह पता लगा सकेंगे कि आपके नौ ग्रह आपके बारे में क्या कहना चाहते हैं। क्या आपकी कुंडली यानी कि किस्मत में कोई दोष तो नहीं, कोई ग्रह आपके लिए कमजोर तो नहीं, उसको मजबूत करने का उपाय क्या है, आपका भाग्य उदय कब होगा, जीवन में अच्छे दिन कब से शुरू होंगे, नौकरी या व्यापार किसमें आपको ज्यादा तरक्की, ज्यादा सफलता प्राप्त होगी, कौन सा व्यापार आपके लिए सबसे अच्छा और शुभ फलित रहेगा, आपका स्वयं का मकान कब बनेगा, सरकारी नौकरी का योग है या नहीं, कुंडली में कितने राजयोग बनते हैं, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम आपको कुंडली रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं, जिसको अभी जो आप ये स्क्रीन पर नंबर देख पा रहे हैं ना, उस पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। और दो रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। अगर आपकी कोई भी समस्या है जिसका समाधान आप कुंडली बनवाकर जानना चाहते हैं, जैसे कि व्यापार में आपको लगातार नुकसान हो रहा है, घर में धन की कमी बनी रहती है या आपके ऊपर कर्ज हो चुका है जिसको आप चुका नहीं पा रहे हैं, आपके बनते बनते काम लगातार बिगड़ जाते हैं, अटक जाते हैं, आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है, बहुत जगहों पर आप रिश्ता देख देख कर आखिर थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भी रिश्ता फाइनल नहीं हो पाता या रिश्ता होकर बार बार टूट जाता है। पति पत्नी के बीच आपस में बनती नहीं है, घर परिवार में लड़ाई झगड़ा या गृह कलेश बना रहता है, आपको संतान का सुख नहीं मिल रहा है, बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता, बच्चे लगातार सरकारी नौकरी या किसी अच्छी जॉब की तलाश कर रहे हैं लेकिन उनको सफलता नहीं मिल पा रही है, या लड़का लड़की का विवाह होने जा रहा है, संबंध होने जा रहा है और विवाह से पहले आप दोनों का कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं, अष्टकूट रीति से गुण मिलान करवाना चाहते हैं, अगर कुछ भी समस्या है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं और दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। चलिए जान लेते हैं चौदह अप्रैल खरमास के बाद अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी ना, वो आती है मिथुन राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर का, की, कु, बड़ा ग, छ, के, को और हा से शुरू होता है, उनकी मिथुन राशि होती है। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए एक तो नवरात्रि में जो चतुर्ग्रही महायोग बना था और उसके बाद जैसे ही खरमास समाप्त हो रहे हैं उसके तुरंत बाद से ही मिथुन राशि वाले लोगों को अपने भाग्य का, अपनी किस्मत का पूरा साथ मिलेगा। काम, कारोबार और करियर में आपको अच्छे और शानदार मौके मिल सकते हैं। जीवन में सुख और समृद्धि बढ़ेगी। लाइफ पार्टनर के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा। आपको हर क्षेत्र में सफलता की प्राप्ति होगी। आपकी कोई भी अगर मन में इच्छा है तो वो पूर्ण हो सकती है और जो भी व्यापारी वर्ग से जुड़े हुए हैं ना, उन लोगों को धन का लाभ होगा, धन की प्राप्ति होगी। नौकरी कर रहे लोगों को प्रमोशन या इंक्रीमेंट की बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। और उसके अलावा मिथुन राशि वाले लोगों के जो स्वामी ग्रह है वो भगवान बुध देव है। ऐसे में अगर आपकी उम्र 27 साल से लेकर 32 साल तक की है तो मई और जून दो महीने के दौरान आपका विवाह का योग बन सकता है। और साथ ही अगर आप किसी के साथ प्रेम करते हैं या किसी को पसंद करते हैं ना, तो जल्द से जल्द उस व्यक्ति के सामने आप अपने प्रेम संबंध या प्रेम विवाह को प्रस्ताव के रूप में दे सकते हैं। ग्रहों की चाल और उचित दशा इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि दोस्तों आपका जो प्रस्ताव है वो मंजूर भी हो सकता है। चलिए जान लेते हैं खरमास के बाद अगली यानी कि अंतिम जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है मकर राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर भो, जा, जी, खी, खू, खे, खो, गा और गी से शुरू होता है, उनकी मकर राशि होती है। मित्रों, मकर राशि में अभी भगवान शनिदेव की साढ़े साती चल रही है और आपको ये पता ही होगा कि साढ़े साती की वजह से लगभग पिछले एक सालों से आपके जीवन में परेशानियां बनी हुई थी। व्यापार में आपको कुछ खास मजा नहीं आ रहा है, मतलब ऐसी पोजीशन बनी हुई है कि ना तो भूखे मर रहे हैं ना पेट भरकर आप खा पा रहे हैं, बचा पा रहे हैं। लेकिन इस बार जो नवरात्रि में महायोग बन रहा है ना, चतुर्ग्रही योग और गज केसरी राजयोग, दोनों के शुभ प्रभाव से मकर राशि वाले लोगों के लिए समय बहुत ही खास रहेगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, कार्य क्षेत्र में प्रगति होगी और साथ ही आपके कार्यों में अगर कोई भी बाधाएं, मुश्किलें, परेशानी आ रही है ना, तो वो भी दूर हो सकती है। हर जगह से सफलता की प्राप्ति होगी। पारिवारिक रिश्तों में भी मधुरता रहेगी और इसके साथ ही जीवन साथी से आप कोई भी बड़ा सरप्राइज हासिल कर सकते हैं। बाकी जो भी मकर राशि वाले व्यक्ति है ना, इस साल 14 अप्रैल से जैसे ही खरमास समाप्त होंगे ना, आपके अपने लव पार्टनर के साथ संबंध और भी अच्छे और बेहतर बनेंगे। उसके अलावा अगर आप कुंवारे हैं तो इसी साल आप विवाह के बंधन में बंध पाएंगे और कहा जा रहा है कि अगले तीन महीनों में यानी कि नब्बे दिनों में आपके विवाह की बातचीत चलना शुरू होगी और वो निश्चित भी बनेगी। बाकी आपकी राशि में अभी शनिदेव की साढ़े साती चल रही है, ऐसे में आप लोग शनिदेव से जुड़ी हुई चीजों का दान करते रहें, जैसे काले तिल, काले चप्पल, काले कंबल वगैरह। और शनिवार के दिन सरसों के तेल का दीपक लगाकर भगवान शनिदेव से प्रार्थना कीजिए। तो चलिए मित्रों, इसी के साथ फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं पर देते हैं विराम। फिर से होंगे हाजिर एक और नई और काम की जानकारी के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्णा, जय श्री शनिश्चराय नमः।